Hello students, welcome to Tiwari Academy. तो देखिए, अब हम अध्याय 16 की विविध प्रश्नावली को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं। एक डिब्बे में 10 लाल, 20 नीली एवं 30 हरी गोलियां रखी हुई हैं। आपको आगे बोला गया है कि डिब्बे में से 5 गोलियां यादृच्छिक निकाली जाती हैं। तो आपको प्रायिकता बतानी है कि पहले पार्ट में दिया हुआ है कि सभी गोलियां नीली हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि हम एन एस निकालेंगे। इसका मतलब यह हुआ कि एस होता था सैंपल स्पेस, एन मतलब उस सैंपल स्पेस में कितने अवयव हैं, ये हमने सीखा था। अब यहां पर आप सैंपल स्पेस को लिखेंगे नहीं, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारे केसेस हो सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, बेसिकली तरीके देखेंगे कुल कितने तरीके हो सकते हैं। अब देखो, गेंदें टोटल कितनी है, 10 लाल हैं, मतलब 10 रेड बॉल्स हो गई, 20 नीली बॉल है अर्थात 20 ब्लू कर दी मैंने, और 30 हरी है तो 30 जी लिख दिया मैंने। तो टोटल बॉल्स यदि आप देखोगे तो 10 प्लस 20 प्लस 30 अर्थात 60 बॉल्स हो जाएंगी। तो आपको बेसिकली टोटल तरीके देखने हैं, अर्थात 5 गोलियां निकालने के। तो टोटल तरीके कितने होंगे 5 गोलियां निकालने के, 60 सी 5, क्योंकि आपने पढ़ा था क्रमचय एवं संचय वाले अध्याय में कि एन विभिन्न वस्तुओं में से आर वस्तुएं छांटने के तरीके एन सी आर होते हैं, इसलिए देखो यहां पर मैंने 60 सी 5 टोटल तरीके लिख दिए। लेकिन अब यहां पर आप ये देखो कि पहले वाले भाग में बोला गया है कि सभी गोलियां नीली हैं, तो मान लीजिएगा मैं ए वाली घटना मान लेता हूं कि सभी गोलियां नीली हैं, मैंने ए वाली घटना मान ली। अब आप ये देखो कि आपको ये देखना होगा कि आप ए वाली घटना को कितने तरीके से कर सकते हैं, मतलब नीली गोलियां कितने तरीके से आप छांट सकते थे। ध्यान रखें आपको 5 गोलियां निकालनी है, इसका मतलब पांचों गोलियां नीली हैं और टोटल नीली गोलियां हैं आपके पास 20। तो इस तरीके से एन ए आपके पास हो जाएगा 20 सी 5, क्योंकि आप इन 20 में से कोई सी 5 गोली निकाल लो, हमेशा नीली ही आएंगी, तो एन ए आ गया। लेकिन आपको तो प्रायिकता निकालनी थी ए वाली घटना की, अर्थात सभी गोलियां नीली हो, तो ये फॉर्मूला हो जाएगा एन ए बटे एन एस। एन ए देखिए आपके पास हो जाएगा 20 सी 5 बटे एन एस आपके पास हो जाएगा 60 सी 5, और यही आपका उत्तर हो जाएगा। अब यहां पर यह संदेह हो सकता है कि क्या हम इसको ओपन करके लिखेंगे, क्या हम इसको सिंप्लीफाई भी करें। अगर आप चाहते हैं तो सिंप्लीफाई कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको इतना भी रहने दे सकते हैं, क्योंकि देखो ये काफी बड़ी कैलकुलेशन आएगी, तो हमारा जो जोर रहता है वो कैलकुलेशन पर नहीं रहता बल्कि कॉन्सेप्ट पर रहता है। तो कॉन्सेप्ट आपके पास यही रहेगा कि बीस सी पांच बटे साठ सी पांच होगा, तो आप इतना भी छोड़ सकते हैं। चलिए अब हम आगे आ जाते हैं दूसरे वाले भाग पर। इसमें आपको बोला गया है कम से कम एक गोली हरी है। तो देखिए अब मैं एक घटना बी मान लेता हूं कि जो आपने 5 गोलियां निकाली हैं उनमें से कम से कम एक गोली हरी है, तो मैंने बी वाली घटना लिख दी यहां पर, कम से कम एक हरी गोली निकालना। अब आप ये देखो कि हम बी वाली घटना को कितने तरीके से कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम कितने तरीके से कम से कम एक गोली निकाल सकते हैं, मतलब एन बी निकालेंगे। तो देखो दो तरीके हैं एन बी निकालने के। एक तो आपके पास है तरीका, आप टोटल तरीके में, टोटल तरीके हमारे पास कितने थे, टोटल तरीके थे हमारे पास साठ सी पांच। क्लियर, हमारे पास टोटल तरीके कितने हैं, साठ सी पांच। तो साठ सी पांच टोटल तरीकों में से मैं क्या करता हूं कि वो तरीके घटा देता हूं जब एक भी बॉल हरी नहीं है। इसका मतलब आप जो पांचों गोलियां हैं इन दोनों को मिलाकर मतलब तीस गोलियों में से निकालो, दस लाल और बीस नीली, टोटल तीस गोलियां हो गई। तो इन तीस में से अगर आप पांच निकालोगे तो कोई भी एक हरी गोली नहीं आएगी। तो इसलिए आपने टोटल केसेस में से तीस सी पांच इसको घटा दिया तो एन बी आ गया। अब आप देखोगे यहां से तो एन एस तो आपको पता ही था साठ सी पांच है। तो इस तरीके से आपके पास जो बी वाली घटना है अर्थात कम से कम एक हरी गोली, उसकी प्रायिकता आपके पास हो जाएगी साठ सी पांच माइनस तीस सी पांच बटे साठ सी पांच। और अगर आप चाहते हो थोड़ा इसको सरल करना तो देखो अगर हम भाग देंगे यहां पर साठ सी पांच से दोनों अवयवों में तो आ जाएगा एक माइनस तीस सी पांच बटे साठ सी पांच, और यही आपका उत्तर भी हो जाएगा। तो ये तो मैंने आपको पूरा प्रश्न हल करके दिखा दिया। अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि जो ये बी वाली घटना है मतलब एन बी जो आपने निकाला इसको निकालने का दूसरा तरीका भी आपके पास हो सकता है। तो ध्यान रखो कि अभी जो हम बेसिकली निकाल रहे हैं तो एन बी या एन एस या एन ए जो भी हमने अभी निकाला इस प्रश्न में वो सब क्रमचय और संचय वाले अध्याय से निर्धारित होगा, तो आपको वो अध्याय पढ़ना काफी जरूरी है। अब मेथड टू देख लेते हैं कि आखिर एन बी को हम कैसे निकाल सकते हैं। तो मेथड टू देखिए, एन बी निकालना है मतलब कम से कम एक हरी गोली। कम से कम एक हरी गोली का मतलब मैंने आपको बताया था कम से कम को या तो आप ठीक में बदल लो, मतलब ठीक एक हरी गोली, या ठीक दो हरी गोली होनी चाहिए, या ठीक तीन हरी गोली होनी चाहिए, या एग्जैक्ट ठीक चार हरी गोली होनी चाहिए, या पांचों की पांचों हरी गोली है। इसका मतलब यही हुआ। अब आप देखो कि हमारे पास ठीक एक हरी गोली होनी चाहिए, मतलब इन तीस में से एक हरी गोली निकाल लो और इन जो ये तीस बाकी बची हुई है उनमें से चार गोली और निकाल लो, क्योंकि टोटल तो पांच गोली निकालनी है। तो आपके पास आ जाएगा तीस सी चार गुणा तीस सी वन, ये इसका आ गया ठीक एक हरी गोली का। या के लिए हमने प्लस लगा दिया। ठीक दो हरी गोली निकालनी है मतलब तीस में से दो हरी गोली निकाल लो, और जो बाकी बची हुई तीस गोलियाँ उनमें से तीन गोली और निकालनी पड़ेंगी, क्योंकि टोटल तो पाँच गोली निकालनी है। तो ये हमने इसके लिए लिख दिया, या लिखा है तो यहाँ पर फिर प्लस कर दिया। ठीक तीन के लिए बात करेंगे तो तीस सी टू इंटू तीस सी तीन आ जाएगा इसी तरीके से। फिर या लिखा है तो प्लस कर दिया, ठीक चार मतलब तीस सी एक गुणा तीस चार आ जाएगा, और या लिखा है तो फिर हमने प्लस कर दिया, और ठीक पाँच के लिए तीस सी जीरो इंटू तीस सी पाँच कर दो। यह सीधे तीस सी पाँच भी लिखा रहने दे सकते थे, वो आपके ऊपर निर्भर कर रहा है, क्योंकि तीस सी जीरो तो एक ही होता है। तो इस तरीके से आपके पास ये एन बी आ जाएगा। अगर आप एन बी ये लेंगे तब भी आपका उत्तर सही आएगा। तो मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, एन एस लिखने के बाद फिर पी बी निकालूं, तो आपको इसमें संदेह नहीं करना है कि यहाँ पर देखो एन बी आपको इतना अच्छा सा दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर आप देखो एन बी आपने निकाला है तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो आपको इसमें यह संदेह नहीं करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि दोनों गलत हैं या एक गलत है, कोई दोनों ही सही हैं। बस ये हमारे पास जो फॉर्म लिखी हुई है ये काफी सुलझी हुई फॉर्म है, मतलब काफी सरल रूप है, और ये हमने काफी ज्यादा केस इसमें बना लिए, लेकिन हैं दोनों सही। चलिए अब हम दूसरे प्रश्न पर आ जाते हैं। यहाँ पर आपको बोला गया कि ताश के बावन पत्तों की एक अच्छी तरह फेंटी गई गड्डी से चार पत्ते हमने निकाले हैं, तो इस बात की प्रायिकता बताइए कि निकाले गए पत्तों में तीन ईंट और एक हुक्म का पत्ता है। तो देखिए ये हमको निकालना है। सबसे पहले हमने आपको देखो बावन पत्ते किस तरीके के होते हैं, उसमें कैसे कलर के होते हैं, सब कुछ हमने आपको बता रखा है। मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक बार रिकॉल करा देता हूँ। बावन पत्ते जो होते थे ताश के, उसमें चार तरीके के पत्ते होते थे अगर हम डिजाइन के आधार पर बात करें। एक होता था ईंट जो कि लाल रंग का होता था, फिर होता था पान, ये भी लाल रंग का होता था, फिर होता था चिड़ी, ये काले रंग का होता था, और फिर होता था हुकुम, ये भी काले रंग का होता था। तो हर किसी के तेरह तेरह पत्ते होते थे, तो तेरह पान के, तेरह ईंट के, तेरह चिड़ी के और तेरह हुकुम के। अब चलिए हम प्रश्न पर आते हैं। अब आपको सबसे पहले तो एन एस निकालना है। एन एस का मतलब एस होता था हमारे पास पूरा प्रतिदर्श समष्टि, एन का मतलब होता था उस प्रतिदर्श समष्टि में कितने अवयव हैं। अब यहाँ पर प्रतिदर्श समष्टि तो ऐसे बहुत सारे आएँगे, तो अवयव हम सीधे लिख लेते हैं एक बार। इसका मतलब ये हुआ कि हमको लिखना है कि बावन में से चार पत्ते कितनी तरीके से निकाले जा सकते हैं, मतलब वही होगा कि टोटल कितने परिणाम से हम कर सकते हैं ये काम। तो बावन में से चार पत्ते निकालने के तरीके आपके पास बावन सी चार आ जाएगा, ये एन एस आ गया। अब आपको प्रायिकता निकालनी है कि तीन ईंट के पत्ते होने चाहिए और एक हुक्म का। तो मैंने ए एक घटना मान ली कि तीन पत्ते ईंट के हैं और एक पत्ता हुक्म का है।
तो मैंने जब ये एक घटना मान ली तो मेरे को इसी बात की प्रायिकता तो निकालनी है ए घटना होने की। तो पहले हम क्या करेंगे, ए के अनुकूल परिणाम देखेंगे। लेकिन यहां पर परिणाम ना बोलकर हम क्या बोलेंगे कि हम कितनी तरीके से उन बावन पत्तों में से तीन ईंट और एक हुक्म का पत्ता निकाल सकते हैं। तो आप ये देखो, तीन ईंट के पत्ते निकालने हैं, लेकिन ईंट के पत्ते तो आपके पास तेरह ही हैं, और एक हुक्म का पत्ता निकालना है, लेकिन हुक्म के पत्ते भी आपके पास तेरह हैं। तो देखिए एन एक कैसे आप लिख सकते हो, देखो तेरह में से तीन ईंट के निकालने हैं तो तेरह सी तीन और मतलब तथा एक तरीके से तो गुणा का चिन्ह लगा दिया, और एक हुक्म का पत्ता निकालना है इन तेरह में से तो तेरह सी एक ये आपके पास आ जाएगा। तो आपके पास देखो ये एन ए आ गया। अब आपको प्रायिकता निकालनी है ए वाली घटना होने की, अर्थात तीन पत्ते ईंट के और तीन एक पत्ता हुक्म का निकालने की, तो ये हो जाएगा एन ए बटे एन एस। अब देखो एन ए आपके पास है तेरह सी तीन गुणा तेरह सी एक बटे एन एस है बावन सी चार। तो आप बस इतना लिखा रहने देंगे और यही आपका इस प्रश्न का उत्तर भी हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं इसको सरल करना, पूरा एनसीआर वाले फॉर्मूले से ओपन करना, तो आप कर सकते हैं, वैसे आप इतना भी रहने दे सकते हैं। प्रश्न संख्या तीन में बोला गया कि एक पासे के दो फलकों में से प्रत्येक पर संख्या एक अंकित है, तीन फलकों पर प्रत्येक पर संख्या दो अंकित है और एक जो फलक रह गया उस पर संख्या तीन अंकित है। आपको बोला गया आगे कि यदि पासा एक बार हमने फेंका है तो निम्नलिखित ज्ञात कीजिए। पहला वाला भाग है P2। P2 का मतलब है कि प्रायिकता ज्ञात करनी है, P का मतलब और 2 का मतलब है दो आने की प्रायिकता। तो अब देखो सबसे पहले तो आप ये जानते हैं पासे के छह फलक होते हैं। अगर हम एक नॉर्मल पासा लेते हैं तो छह फलक कौन कौन से आते हैं, एक पर एक लिखा होगा, किसी पर दो लिखा होगा, किसी पर तीन, किसी पर चार, किसी पर पांच और किसी पर छह लिखा होता। लेकिन यहां पर पासा कुछ अलग तरीके का है। बोला गया है जो छह फलक तो हैं पासे के, लेकिन दो फलकों पर एक लिखा हुआ है, तीन फलकों पर देखो दो लिखा हुआ है और एक जो बचा हुआ फलक है उस पर तीन लिखा हुआ है। तो ये सब आपके पास लिखा हुआ है। अब यहां पर आपको बोला गया कि पासा हमने एक बार फेंका तो ये एस क्या हो जाएगा हमारे पास, ये सभी अवयव हमारे पास आ सकते थे, तो ये एस के अवयव हो गए प्रतिशत समष्टि। तो एन एस यदि देखूंगा तो एन एस हमारे पास यहां पर देखो आ जाएगा छह के बराबर, क्योंकि उन छह में से कुछ भी आ सकता है हमारे पास। अब बात आती है कि पहले वाले भाग को हल करने की। तो पहले वाले भाग में हमको दो लाना था, तो मान लीजिएगा ए मैंने घटना मान ली कि फलक पर दो आना, मैंने ए घटना मान ली। अब मेरे को इसी बात की तो प्रायिकता निकालनी है, बेसिकली P2 मतलब बेसिकली PA निकालना है। तो PA के लिए पहले NA निकालूंगा। NA मतलब सोचिए दो कितने तरीके से आ सकता है, तो आपको दिख रहा है दो तीन तरीके से आ सकता है, तो NA तीन हो जाएगा। तो इस तरीके से PA आपके पास हो जाएगा NA बटे एन एस के बराबर। एन ए देखो आपके पास कितना है, तीन है, और एन एस है आपके पास छह। अगर आप इसको कैंसिल करोगे तीन से तो तीन से एक बार ये कैंसिल हो गया और ये दो बार कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से पहले वाले भाग की प्रायिकता एक बटे दो आ जाएगी। या हम बोल सकते हैं कि एक बटे दो प्रायिकता है कि फलक को आप उछालो और उस पर दो आ जाए। चलिए अब अगले वाले भाग पर आते हैं। इसमें बोला गया पी एक या तीन आपको ज्ञात करना है। तो पी एक या तीन ज्ञात करना है मतलब हमें प्रायिकता निकालनी है कि हम जब फलक उछालें तो उस पर एक या तीन आ जाए। तो मैंने बी वाली घटना मान ली, एक या तीन आना। तो अब देखो एन बी निकालूँगा। एन बी मतलब फलक पर एक या तीन कितने तरीके से आ सकता है, आपको ये देखना है। देखो तीन एक तरीके से आ सकता है और एक भी दो तरीके से आ सकता है। तो टोटल तरीके हमारे पास कितने हो गए, तीन तरीके हो गए, ये दोनों और एक ये, कुछ भी आ जाए हमारे लिए सब कुछ सक्सेसफुल रहेगा। तो एन बी हमारे पास देखो ये तीन आ गया। तो पी बी निकालना है मतलब एक या तीन आने की प्रायिकता, ये हो जाएगी एन बी बटे एन एस। एन बी तीन है और एन एस आपके सामने छह था। तो अगर आप इसको हल करोगे तो देखिए ये एक बटे दो के बराबर यहां से आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं तीसरे वाले भाग पर। तीसरे वाले भाग में दिया बोला गया है कि पी तीन नहीं आना चाहिए। अब ये देखो कि तीन नहीं आना चाहिए, ये उसने बोला, तो मैंने सी वाली घटना मान ली कि तीन नहीं आएगा, तो मेरे को एन सी निकालना पड़ेगा। अब ये देखो आपको ये तो पता है कि अगर आप पासा उछाल रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो जरूर आएगा, लेकिन उसने बोला तीन नहीं आना चाहिए। इनडायरेक्टली वो ये बोल रहा है कि एक या दो में से कुछ भी आ जाए, तीन नहीं आएगा मतलब एक या दो में से कुछ भी आ जाए। एक आने के दो तरीके हैं, दो आने के तीन तरीके हैं, तो टोटल इन पांचों में से कुछ भी आ जाए आपके पास। तो एन सी मतलब कुछ और आने के तरीके पांच हो गए। तो अब देखो यहां से पी सी यदि आप निकालोगे तो वो आपके पास हो जाएगा एन सी बटे एन एस। एन सी देखिए पांच है और एन एस आपके पास छह था, तो इस तरीके से ये प्रायिकता आपके पास पांच बटे छह हो जाएगी। तो देखो अब प्रश्न संख्या चार को पढ़ लेंगे। एक लॉटरी में दस हजार टिकट बेचे गए हैं जिनमें दस इनाम दिए जाने हैं। इसका मतलब ये हुआ कि दस हजार टिकट तो बेचे गए हैं लेकिन केवल दस टिकट ही हैं जिन पर इनाम मिलेगा। आपको आगे बोला गया कि कोई भी इनाम ना मिलने की प्रायिकता आपको बतानी है कि क्या होगी यदि आप पहले वाले भाग में दिया हुआ है एक टिकट खरीदते हैं। तो सबसे पहले हम ए वाले भाग को हल कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए आपके लिए पहले वाले भाग को यदि हम हल करें तो सबसे पहले तो हमें बोला गया है कि टिकट जो कितने हैं लॉटरी में दस हजार हैं, तो टोटल टिकट जो बेचे गए हैं वो दस हजार हैं। अब आपको आगे बोला गया कि दस इनाम दिए जाने हैं, तो कुल इनाम कितने हैं आपके पास दस हैं।
अब आपको यह देखना है कि प्रायिकता बताओ कि एक टिकट यदि आप खरीदते हैं तब उसकी कोई भी इनाम ना मिले, उसकी प्रायिकता आपको बतानी है। तो देखिए अब मैं लिखता हूं ए वाला पार्ट, इसमें आप ये सोचो कि आपने एक टिकट खरीदी तो आपके टिकट खरीद इनाम मिलने की प्रायिकता क्या होगी। सोचिए, मैं अगर बोलूं पी इनाम मिलना, इसकी प्रायिकता यदि हम निकालें तो देखिए हमारे पास क्या प्रायिकता आएगी। टोटल हमारे पास 10 इनाम है, एक टिकट खरीदी है मतलब 10 में से एक खरीदी है, दस सी एक बटे दस हजार सी एक ये आ जाएगा। दस सी एक आपके पास 10 होता है और दस हजार सी एक दस हजार हो गया आपके पास, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो ये आप देखिए आपके पास आ जाएगा एक बटे एक हजार। अब आप एक बात पर यह गौर करो कि इनाम मिलने की आपने लिखी है प्रायिकता भी है, फिर आपको तो निकालनी है इनाम ना मिलने की प्रायिकता। तो आपने देखो एक फॉर्मूला पढ़ा था, मैं यहां पर एक रिकॉल करा देता हूं आपको फॉर्मूला कि P A plus P A bar या पी ए डैश ये 1 के बराबर होता है। तो अगर मैं ए वाली घटना मान लूं इनाम मिलना, तो ए बार क्या हो जाएगा, इनाम नहीं मिलना। तो मेरे को वही प्रायिकता निकालनी है इनाम नहीं मिलने की। तो यहां से देखो पी इनाम नहीं मिलना, ये प्रायिकता हमारे पास हो जाएगी यहां से एक माइनस एक बटे एक हजार, अर्थात एक हजार माइनस एक बटे एक हजार, क्योंकि लासपा लेंगे तो यही आएगा आपके पास। अगर आप आगे इसको हल करोगे तो ये देखो आपके पास आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे बटे एक हजार, और यही आपका इस प्रश्न का उत्तर भी हो जाएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ लेते हैं। अब यहां पर आप बस एक बात ये समझ लो आगे बढ़ने से पहले, अगर कोई छात्र चाहे कि इसको हम डायरेक्ट एक बार में कैसे करें, तो देखिए मैं डायरेक्ट करना भी आपको सिखा देता हूं कि मेथड 2 से पहले वाले पार्ट का, ऐसा हर किसी में कर सकते हैं, मेथड 1 मेथड 2, इसमें तो हम दोनों से बता रहे हैं, आगे हम किसी एक एक मेथड से ही करेंगे। पी इनाम नहीं मिलने की प्रायिकता अगर हम स्टार्टिंग में ही निकालते तो आप ये देखो कि आपको इनाम नहीं मिलना है, इसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है, और आपने एक टिकट खरीदा है, तो पहले तो आप ये देख लो कुल टिकट 10,000 है, कुल इनाम 10 है, तो बिना इनाम वाली टिकटें कितनी होंगी आप ये देखो पहले तो। तो बिना इनाम वाली टिकटें या टिकटों की संख्या आपके पास देखो 10,000 में से 10 घटा के आ जाएगी। 10,000 में से देखो 10 घटाओगे तो आपके पास देखो 9,990 आ जाएगा। तो इसका मतलब अगर आपको इसी बात की प्रायिकता निकालनी है कि आपको कोई भी इनाम ना मिले, इसका मतलब आपने एक टिकट इसमें से छांटी हो तभी तो ऐसा संभव होगा। तो आप क्या करेंगे, 9,990 सी वन बटे टोटल टिकटें कितनी थी हमारे पास, दस हजार सी वन, क्योंकि इतने तरीके थे हमारे पास एक टिकट को चुनने के। तो अगर आप देखो इसको हल करोगे तो ये आ जाएगा नौ हजार नौ सौ नब्बे बटे दस हजार, जीरो से देखिए जीरो कैंसिल हो गया, तो आपके पास ये बचेगा अब नौ सौ निन्यानवे बटे एक हजार। तो आप देख रहे हो मेथड वन से भी मैंने आपको समझा दिया, मेथड टू से भी समझा दिया। अब आगे के जो मेथड होंगे या जो पार्ट होंगे उनमें हम एक ही मेथड का यूज करेंगे। मैं आपको समझा लेकिन दोनों दूँगा सब। देखो बी वाले पार्ट पर आते हैं। बी वाले पार्ट में आपको बोला गया कि दो टिकट खरीदे जाते हैं, तब आपको प्रायिकता बतानी है कि उसको कोई भी इनाम ना मिले। तो अब देखो यहां पर आपने दो टिकट खरीदे हैं, तो मैं सीधे एक बार में यदि लिखूं तो पी इनाम नहीं मिलने की, अगर मान लो मैं एक बार में लिखूं इनाम नहीं मिलने का, तो इसका मतलब दोनों टिकट आपने किसमें से खरीदे थे, नौ हजार नौ सौ नब्बे वाली टिकटों में से ही खरीदे होंगे। अगर आपको इनाम नहीं लेना है तो इसका मतलब आपने दोनों टिकट यहां से लिए होंगे, तो आपके पास अब प्रायिकता हो जाएगी नौ हजार नौ सौ नब्बे सी टू बटे कुल तरीके आपके पास कितने थे दो टिकट लेने के, दस हजार सी टू। तो ये आपके पास उत्तर हो जाएगा। अगर आप इसको उस तरीके से निकालते तो पहले आप निकालते इनाम मिलने की, तो आप क्या करते, इनाम मिलने की कितनी हो जाती है आपके पास कि दस सी टू बटे दस हजार सी टू, और उसमें से फिर आप एक में से घटा देते। अब तीसरे वाले में से आते हैं। तीसरे वाले पार्ट में आपको बोला गया कि अब आपने दस टिकटें खरीदी हैं और आपको प्रायिकता निकालनी है कोई भी नाम ना मिले। तो सोचिए अगर आपको कोई भी नाम नहीं लेना है, इसका मतलब आपने दसों की दसों टिकटें इनमें से निकाली होंगी, नौ हजार नौ सौ नब्बे जो टिकटें, क्योंकि इनमें से कोई भी नाम वाली नहीं है। तो आपके पास इस तीसरे वाले केस में इनाम नहीं मिलने की प्रायिकता जब आपने दस टिकटें खरीदी हैं तो वो हो जाएगी नौ हजार नौ सौ नब्बे सी दस बटे दस हजार सी दस, और यही आपका इस तीसरे वाले भाग का उत्तर भी हो जाएगा। पांचवें प्रश्न में बोला गया है कि सौ विद्यार्थियों में से चालीस और साठ विद्यार्थियों के दो वर्ग बनाए गए हैं। यदि आप और आपका एक मित्र सौ विद्यार्थियों में हैं तो क्या प्रायिकता है कि पहले वाले भाग में बहुत कंडीशन आपको दी हुई है कि आप दोनों एक ही वर्ग में हो, इसकी आपको प्रायिकता निकालनी है। तो सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखो कि आपके पास सौ विद्यार्थी हैं। मान लीजिएगा आपके पास ये पहला वर्ग है और ये दूसरा वर्ग है। तो पहले वर्ग में मतलब पहला दूसरा मतलब हमने वैसे समझाने के लिए आपको बनाया है, एक वर्ग में चालीस हैं और एक में साठ हैं, तो आपने चालीस और साठ विद्यार्थी ही रख दिए।
अब आपको बोला गया है कि आप और आपका मित्र इन 100 विद्यार्थियों में से ही हैं, लेकिन ये नहीं पता कि दोनों पहले वर्ग में ही है, दोनों दूसरे में है, या एक पहले में और एक दूसरे में, ऐसा नहीं पता है, लेकिन है इन 100 विद्यार्थियों में से ही। तो अब देखिए आपको प्रायिकता ज्ञात करनी है कि दोनों एक ही वर्ग में हो। तो सबसे पहले देखो मैं पहले वाले पार्ट को हल करता हूं। तो एक ही वर्ग में हो तो प्रायिकता अगर आप निकालोगे तो अभीष्ट प्रायिकता क्या होगी कि या तो आप 40 वाले वर्ग में हो, तो या तो लिखोगे 40 वाले वर्ग में या तो दोनों हो, या दोनों किसमें हो, 60 वाले वर्ग में। यही दो केस हो सकते हैं कि या तो 40 वाले में आ जाओ दोनों, या आप और आपका मित्र 60 वाले वर्ग में आ जाए। तो मैंने इस तरीके से यहां पर लिख दिया। अभी ये देखिए मैंने गणितीय रूप में इसको नहीं लिखा है, केवल भाषा वाले रूप में लिखा है। तो अब यहां पर प्रायिकता कैसे लिखेंगे उसको समझ लेते हैं। अब देखो 40 वाले वर्ग में दोनों के आने की प्रायिकता हमारे पास कितनी होगी, तो देखिए वो हमारे पास होगी 40 सी टू, क्योंकि 40 में से दो विद्यार्थी आपको छांटने हैं, बटे टोटल विद्यार्थी हमारे पास 100 थे तो 100 में से दो विद्यार्थी, या के लिए हमने प्रश्न लगाया, 60 वाले वर्ग में से निकालोगे तो 60 सी दो बटे 100 सी टू, ये आपके पास देखो आ जाएगा। अगर आप चाहो तो वैसे इतना ही लिखा रहने दे सकते हो, और वैसे हम इसको देखो सरल भी कर सकते हैं क्योंकि अब ये थोड़ा सरल करने लायक है, ज्यादा कैलकुलेशन नहीं आएगी। तो ये आएगा चालीस इंटू उनतालीस बटे दो प्लस देखो लासापा तो साठ सौ सी टू आएगा ही, तो वो मैंने सीधे एक बार में सौ गुणा निन्यानवे बटे दो एक बार में नीचे लिख दिया। यहां आ जाएगा साठ गुणा उनसठ बटे दो। तो अगर आप देखो यहां से दो से कैंसिल करें तो ये देखो बीस बार कैंसिल हो गया, ये आपके पास तीस बार कैंसिल हो जाएगा, और ये देखो हमारे पास पचास बार कैंसिल हो जाएगा। तो यहां से देखिए अभी हम क्या करते हैं, वैसे तो देखो ये उत्तर आ गया था लेकिन मैं इसको थोड़ा सरल कर रहा हूं। तो अभी हम दस कॉमन ले लेते हैं, तो अंश में से दस कॉमन लिया तो ये आ जाएगा अठहत्तर, क्योंकि देखो बीस था तो दो बचा केवल, दो गुणा उनतालीस अठहत्तर आ गया, प्लस उनसठ गुणा तीन ये आपके पास एक सौ सत्तर आ जाएगा, बटे ये देखो दस मैंने यहां से कॉमन लिया तो पांच गुणा निन्यानवे बचेगा, पांच गुणा निन्यानवे चार सौ पचानवे के बराबर होता है, तो ये आपने इस तरीके से लिख दिया। फिर देखिए दस से ये दस तो कैंसिल हो गया आपके पास, तो अब आपके पास ये बच जाएगा एक सौ सतहत्तर प्लस एक सौ अठहत्तर, ये दो सौ पचपन आ गया बटे चार सौ पचानवे। और अगर आप इसको देखो पांच से कैंसिल कर दो तो देखो ये आ गया इक्यावन और ये आ जाएगा पांच निम पैंतालीस और निन्यानवे। फिर अगर आप इसको तीन से कैंसिल कर दो आगे तो ये सत्रह बार कैंसिल हो गया और ये तैंतीस बार हो जाएगा। इसके बाद आप इसको सरल नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए अब आपका ये जो उत्तर है वो सत्रह बटे तैंतीस आ जाएगा। तो मैंने आपको बताया कि या तो आप ये वाला उत्तर लिखो सत्रह बटे तैंतीस सरल करके, या आप चाहो तो ये वाला पूरा उत्तर भी लिख सकते थे।
चलिए अब हम दूसरे वाले भाग पर आ जाते हैं। दूसरे वाले भाग में आपको प्रायिकता बतानी है कि आप दोनों अलग-अलग वर्गों में हैं। तो अगर आप दोनों अलग-अलग वर्गों में हैं तो देखो ये बहुत सिंपल सवाल हो जाएगा अगर आप इसको ढंग से सोचेंगे। तो हमें प्रायिकता बतानी है कि दोनों अलग-अलग वर्गों में हैं, मतलब एक 40 वाले वर्ग में है तो एक 60 वाले वर्ग में है। तो हम क्या करते हैं कि टोटल हमारे पास प्रायिकता तो एक होती है, हम योगफल जानते हैं, तो वन माइनस हम वो वाले प्रायिकता घटा देते हैं जब दोनों एक ही वर्गों में है, तो दोनों एक वर्गों में वाली हमने प्रायिकता घटा दी। तो अब देखिए दोनों एक वर्ग में है, वो वाली प्रायिकता हमने अभी निकाली है सत्रह बटे तैतीस आई है, तो ये आपके पास आ जाएगी एक माइनस सत्रह बटे तैतीस। जब आप लासापा लोगे तो देखिए लासापा तैतीस आ जाएगा, तैतीस माइनस सत्रह बटे तैतीस बनेगा, और हल करने पर ये आपके पास सोलह बटे तैतीस आ जाएगा। देखिए छठे प्रश्न में आपको बोला गया है कि तीन व्यक्तियों के लिए तीन पत्र लिखवाए गए हैं और प्रत्येक के लिए पता लिखा एक लिफाफा है। आगे बोला गया कि पत्रों को लिफाफों में यदृच्छया इस प्रकार डाला गया है कि प्रत्येक लिफाफे में एक ही पत्र है। तो आपको अब प्रायिकता ज्ञात करनी है कि कम से कम एक पत्र अपने सही लिफाफे में डाला गया हो। तो ये देखते हैं अब कैसे इसको हम हल कर पाएंगे। तो अब यहां पर आप ये देखो कि सबसे पहले तो हमारे पास तीन व्यक्ति हैं और तीन पत्र हैं और हर किसी के लिए एक लिफाफा है। तो मान लीजिएगा हमारे पास पहला पर्सन है P1, दूसरा व्यक्ति है P2 मतलब पर्सन P2 और पर्सन 3 मतलब तीसरा व्यक्ति। तीनों के लिए अलग-अलग लिफाफे हैं। तो मान लीजिएगा लिफाफों को मैं सॉरी जो पत्र लिखे गए हैं उनके लिए मैं क्या करता हूं कि L से प्रदर्शित कर देता हूं, मतलब पहले व्यक्ति के लिए L1 हो गया पत्र, दूसरे व्यक्ति के लिए L2 और तीसरे व्यक्ति के लिए L3। फिर बोला गया प्रत्येक लिफाफे में एक पत्र है तो हमको एक पत्र सही लिफाफे में कम से कम हो उसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो तीन ही लिफाफे भी हैं, तो एक लिफाफा है E1, एक लिफाफा है E2 और एक लिफाफा है आपके पास E3। अब ये देखो हमें क्या करना है कि इन तीन पत्रों को जो L1, L2, L3 है उनको तीन लिफाफों E1, E2, E3 में डालना है। अब होने को तो हो सकता है गलती में आप L1 को E2 में डाल दो, L2 को E1 में और L3 को E3 में, ऐसे भी हो सकते हैं, ऐसे और भी केसेस हो सकते हैं। तो ऐसे तीन फैक्टोरियल केस वैसे आपके पास आएंगे, लेकिन आपको अब प्रायिकता निकालनी है कम से कम एक पत्र तो अपने सही लिफाफे में डाला ही गया हो। देखिए हो सकता है कि कोई भी सही लिफाफे में नहीं डाला गया हो, हो सकता है तीनों सही में हो, हो सकता है दो सही में हो, हो सकता है एक सही में हो, ऐसे केसेस बन सकते हैं, लेकिन आपको केवल वही वाले केसेस लिखनी है कि एक पत्र कम से कम अपने सही लिफाफे में होना ही चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर देख लेता हूँ कि टोटल तरीके कितने हैं रखने के, मतलब एन एस, एस होता था प्रतिरोध समष्टि, मतलब कितनी संभावनाएँ बन सकती हैं, एन मतलब नंबर होते थे, तो कितनी संभावनाएँ, मतलब यहाँ पर जो किस, उसको हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि कितने तरीके से आप तीन लिफाफों में तीन पत्र डाल सकते हैं। तो देखिए आप डाल सकते हैं पहले लिफाफे को, सॉरी पहले लेटर को, पहला जो पत्र है उसको तीन तीन तरीके से, फिर दूसरा जो पत्र आएगा उसको दो तरीके से डाल पाओगे, और तीसरे वाले पत्र को जो बचा हुआ लिफाफा बचा होगा उसमें डाल पाओगे। तो टोटल छह या हम बोल सकते हैं थ्री फैक्टोरियल तरीके हो जाएँगे। तो ये एनएस आपने निकाल लिया। अब आपको बोला गया कि कम से कम एक पत्र सही लिफाफे में हो, तो मैंने ए वाली घटना मान ली कि कम से कम एक पत्र सही लिफाफे में हो। फिर देखिए आपने पढ़ा था कि कम से कम जब भी आएगा तो आप उससे एग्जैक्ट मतलब ठीक में बदल लोगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए का मतलब हो गया ठीक एक पत्र सही लिफाफे में हो, या ठीक दो पत्र सही लिफाफे में हो, या ठीक तीन पत्र। अब मैं यहाँ पर इसको लिखने से पहले आपको थोड़ा बात समझा देता हूँ। आप खुद सोचिए कि दो पत्र यदि सही लिफाफे में हो जाएँगे, जैसे मान लीजिएगा एल वन आपने ई वन में कर दिया, एल टू आपने ई टू में कर दिया, ये देखो दोनों आपने सही तरीके से कर दिया, तो स्वाभाविक सी बात है जो एल थ्री अब वो ई थ्री में ही जाएगा, मतलब तीनों सही ही आएँगे। आप कोई सा भी केस ऐसा ले सकते हैं, जैसे मान लीजिएगा आपने एल वन को ई वन में कर दिया, एल थ्री को ई थ्री में कर दिया, ये दोनों आपने सही कर दिया, ठीक दो सही कर दिया आपने सही लिफाफों में, तो स्वाभाविक सी बात है कि जो एल टू बचा होगा वो बचे हुए लिफाफे में जाएगा, मतलब ई टू में ही जाएगा, इसका मतलब तीनों ही सही लिफाफे में ही जाएँगे। तो अगर हम ठीक दो ना लिखकर सीधे लिख दें कि ठीक तीन, क्योंकि यहाँ पर दो ही केस बनेंगे, आपको देखने में लगेगा कि ठीक एक पत्र सही लिफाफे में हो या ठीक दो पत्र या ठीक तीन पत्र, तीन केस बनेंगे, लेकिन जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि यहाँ पर बेसिकली दो ही केस बनेंगे, क्योंकि अगर ठीक दो भी सही लिफाफे में तो इसका मतलब यही है कि तीसरा भी अपने लिफाफे में ही गया होगा। तो आपके पास ये आ गया। अब देख लेते हैं कि कैसे हम इसको कर पाएँगे। तो यहाँ पर अब देखो, अगर मैं एन ए लिखूं, ये तो मैंने अभी एक घटना बताई कि कैसे कैसे लिखेंगे। अब ठीक एक पत्र सही लिफाफे में हो तो इसका मतलब आपको कैसे लिखोगे इसके तरीके, तो आप सोचोगे कौन सा पत्र सही लिफाफे में हो, क्रमचय संचय आप थोड़ा यूज़ करेंगे यहाँ पर हम, कौन सा पत्र सही लिफाफे में हो, तो हो सकता है एल वन सही लिफाफे में हो, हो सकता है एल टू अपने सही लिफाफे में हो, सकता है एल थ्री। तो उसको चुनने के लिए कि कौन सा पत्र सही लिफाफे में हो, तीन सी वन तरीके से आपने एक पत्र चुना और आपने उसमें लिफाफा डाल दिया।
अब जो बाकी के दो पत्र होंगे और दो लिफाफे होंगे तो एक ही तरीका होगा, इधर उधर पहुंचा दो ताकि सही में ना आए, या लिखा है तो प्लस कर दिया, और एक तरीका होगा कि तीनों पत्र सही लिफाफे में जाए, उसका तो केवल एक ही तरीका हो सकता है। तो ये देखो एन ए आपके पास, ये तो देखो तीन हो गया और ये प्लस एक है, तो ये एन ए आ गया चार के बराबर। आपको प्रायिकता ज्ञात करनी है ए की घटना होने की, तो पी ए देखिए हो जाएगा एन ए बटे एन एस। एन ए आप देखिए चार है और एन एस आपने स्टार्टिंग में निकाला है छह के बराबर है, तो यहां से आप इसे लिख दोगे चार बटे छह। अगर आप इसे देखो दो से कैंसिल करो तो ये दो से दो बार कैंसिल हो गया और ये आपके पास तीन बार कैंसिल हो जाएगा, तो ये सरल करने पर दो बटे तीन आपके पास आ जाएगा। चलिए अब हम अगले प्रश्न की ओर आ जाते हैं। प्रश्न संख्या सात की तरफ। बोला गया है कि ए और बी दो घटनाएं इस प्रकार हैं कि पी ए है जीरो दशमलव पांच चार, अर्थात ए के घटित होने की प्रायिकता दी हुई है, बी के घटित होने की प्रायिकता पी बी दी हुई है जीरो दशमलव छह नौ, और ए तथा बी दोनों के घटित होने की प्रायिकता अर्थात पी ए इंटरसेक्शन बी जीरो दशमलव तीन पांच आपको दी हुई है। तो देखिए आपको बोला गया है कि ज्ञात कीजिए पी ए यूनियन बी, तो मतलब सबसे पहला वाला भाग को सबसे पहले हम हल कर लेते हैं। तो देखिए एक फॉर्मूला आपके पास पड़ा है ये वाला आपने कि पी ए यूनियन बी आपके पास हो जाएगा P A plus P B minus P A intersection B के बराबर, ये देखो आपके पास आ जाएगा। अब आप ये देखो कि पी ए यूनियन बी आपको निकालना है, तो आप तो इसको तो ऐसा का ऐसा ही रखो। पी ए अगर आप देखोगे तो जीरो दशमलव पांच चार हो गया प्लस पी बी जीरो दशमलव छह नौ आ जाएगा minus P A intersection B, देखो प्रश्न में दिया हुआ है पहले से जीरो दशमलव तीन पांच, तो ये आपने यहां से लिख दिया। अब देखो पहले हम क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ लेते हैं, तो ये आ जाएगा तीन, ये आ जाएगा दो और ये आ जाएगा एक, तो मतलब एक दशमलव दो तीन आपके पास आ गया, माइनस जीरो दशमलव तीन पांच चल ही रहा है आपके पास। तो अगर अब आप देखो इनको घटा दो इसमें से, तो ये आपके पास आ जाएगा पी ए यूनियन बी बराबर जीरो दशमलव आठ आठ। तो इस तरीके से आपके पास पहले वाले भाग का उत्तर आ जाएगा, अर्थात ए या बी के होने की प्रायिकता आ जाएगी। अब चलिए दूसरे वाले भाग पर आ जाते हैं। देखिए दूसरे वाले भाग में आपको बोला गया है कि P A dash intersection B dash ये आपको निकालना है। तो देखो पहले तो लिख लेते हैं जो आपको निकालना है, P A dash intersection B dash. अब ये आपको बताया था।
कि ये होता है P A dash intersection B dash को आप ए यूनियन बी का डैश लिख सकते हो डिमॉर्गन थ्योरम से। तो यहां से आप देखोगे तो ये आ जाएगा एक minus P A union B के बराबर, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी संदेह हो तो आप इसको इस तरीके से देख सकते हो, P A plus P A dash ये वन के बराबर आपने पढ़ा था, तो बस ए की जगह अगर ए यूनियन बी मान लो तो बिल्कुल यही फॉर्मूला हो जाएगा यहां पर। तो यहां पर आप देखो ए यूनियन बी आपने निकाला है, इसकी प्रायिकता जीरो दशमलव आठ आठ है, अर्थात एक माइनस जीरो दशमलव आठ आठ आप यहां पर लिख दोगे। ये वैल्यू है आपके पास P A dash intersection B dash की। तो इस तरीके से देखोगे तो ये आपके पास जीरो दशमलव एक दो आ जाएगा, अर्थात यही आपका अभीष्ट उत्तर हो जाएगा। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो देखिए इसका मतलब क्या है उसको समझ लेते हैं एक बार। इसका मतलब है ए भी ना हो तथा बी भी ना हो, इस बात की प्रायिकता जीरो दशमलव एक दो हो जाएगी। अब देखो तीसरे वाले भाग पर आते हैं। तीसरे वाले भाग में बोला गया है कि P A intersection B dash आपको यहां से निकालना है। ए इंटरसेक्शन बी डैश का मतलब है ए तो हो लेकिन बी ना हो। तो देखो तीसरा वाला भाग हम लिख लेते हैं P A intersection B dash. अब यहां पर देखो इसका कोई वैसा फॉर्मूला नहीं पढ़ा हमने कि कोई एक इन दोनों फॉर्मूले, यही दोनों फॉर्मूले हमने पढ़े थे, एक फॉर्मूला ये था और एक फॉर्मूला मैंने आपको ये लिख बताया, यही दो फॉर्मूले थे हमारे पास। अब इसके लिए आप समुच्चय में देखोगे तो हमने एक फॉर्मूला इसके में पढ़ा था, ये होता है P A minus P A intersection B, क्योंकि इसका मतलब है ए तो चाहिए लेकिन बी ना हो, तो आपने ए में से वो वाले घटा दिए जब बी भी हो रहा हो, बस। तो ये देखो पी ए हमारे पास स्टार्टिंग में दिया हुआ है प्रश्न में ही, पी ए है जीरो दशमलव पांच चार, तो आपने जीरो दशमलव पांच चार लिख दिया, minus P A intersection B, देखिए जीरो दशमलव तीन पांच है ये, तो आप माइनस जीरो दशमलव तीन पांच यहां पर लिख देंगे। तो अगर आप देखो इसको थोड़ा सरल करो तो ये आपके पास आ जाएगा जीरो दशमलव एक नौ के बराबर, और यही आपका तीसरे वाले भाग का उत्तर भी हो जाएगा। चलिए अब हम चौथे वाले भाग पर आ जाते हैं। चौथे वाले भाग में आपको बोला गया है P B intersection A dash के बराबर, मतलब इसकी वैल्यू निकालनी है आपको। अब देखो P B intersection A dash आपको निकालना है, तो बिल्कुल सेम प्रोसीजर जैसे तीसरे वाले में आपने अपनाया, क्या आ जाएगा P B minus P B intersection A. देखिए पी बी अगर आप देखोगे प्रश्न में आपको बोला गया है जीरो दशमलव छह नौ के बराबर, तो आपने ये जीरो दशमलव छह नौ लिख दिया, minus P B intersection A बोलूं या पी ए इंटरसेक्शन बी, बात तो एक ही रहती है, तो ये आपने इसमें से घटा दिया। तो अगर आप इसको थोड़ा सरल करोगे तो ये आपके पास जीरो दशमलव तीन चार आ जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास देखो सभी भाग आपने एक एक करके हल कर दिए हैं।
अब यहां पर देखो मैं आपको इस प्रश्न को दूसरे तरीके से भी हल करना सिखाऊंगा। ये हम इसको बोल देते हैं मेथड वन, जिसमें हमने सभी फॉर्मूले का यूज किया। अब हम जो दूसरा मेथड सीख रहे हैं उसमें मैं केवल आपको वेन डायग्राम से सिखाऊंगा कि वेन डायग्राम से हम इस प्रश्न को कैसे हल कर सकते थे। तो देखो वेन डायग्राम से हल करेंगे तो सबसे पहले मैंने एक ये आयत सा बना लिया। अब इसमें बोला गया कि एक तो ए है मतलब, और एक है आपके पास ये बी, तो ये बी वाला लिख दिया। अब वेन डायग्राम आप देखो हमने यूज किया था नंबर्स के लिए यूज किया था, लेकिन अगर हम चाहें तो इसको हम प्रोबेबिलिटी के लिए भी यूज कर सकते हैं, अर्थात प्रायिकताओं के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो देखो यहां पर मैं क्या करता हूं, इसे लिख देता हूं पी ए, ये लिख देता हूं पी बी। तो इसका मतलब ये जो हो जाएगा, ये वाला जो भाग है वो हो जाएगा आपके पास पी ए इंटरसेक्शन बी के बराबर। और आपको पता है कि अगर सब कुछ देखूं, स्टार्टिंग में सब कुछ देखूं, तो ये होता तो वन के बराबर ही है, मतलब सब कुछ मिलाकर ये वन के बराबर आना चाहिए, क्योंकि हमने सीखा था कि वन के बराबर आपके पास ये आएगा। अब आप ये देखो कि जो सबसे पहले दोनों में कॉमन होता है हम सबसे पहले उसको भरते हैं। दोनों में कॉमन है ए इंटरसेक्शन बी, तो ये जीरो दशमलव तीन पांच आप वहां पर भर दोगे। तो आपने यहां पर देखो जीरो दशमलव तीन पांच लिख दिया। पी ए फिर भरोगे तो जीरो दशमलव पांच चार था, तो ये एक नौ रह जाएगा, क्योंकि टोटल मिला के ही तो जीरो दशमलव पांच चार आया। इसी तरीके से आप देखो पी बी था जीरो दशमलव छह नौ, लेकिन इसमें जीरो दशमलव तीन पांच आ गया, क्योंकि पीबी तो ये पूरा हुआ ना, तो यहां पर कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव तीन चार आ जाएगा आपके पास। फिर अगर अब आप देखो कि पहला वाला भाग था हमारे पास P A union B. P A union B का मतलब है कि ए हो जाए या बी हो जाए या दोनों हो जाए। इसका मतलब क्या हुआ कि हम इन सभी का योगफल निकाल लेंगे। ये जो मैंने अभी आपके सामने ऐसे बना रहा हूं, इन सभी का योगफल यही तो हो जाएगा अपने पास पी ए यूनियन बी। तो देखो ये आपके पास अब हो जाएगा यहां से जीरो दशमलव एक नौ प्लस जीरो दशमलव तीन पांच प्लस जीरो दशमलव तीन चार। तो यहां से अब आप देखो जीरो दशमलव एक नौ प्लस जीरो दशमलव तीन पांच, ये हो गया जीरो दशमलव पांच चार प्लस जीरो दशमलव तीन चार आपने यहां से लिख दिया। तो अब अगर आप इसको थोड़ा सरल करोगे अर्थात जोड़ोगे तो जीरो दशमलव आठ आठ आ जाएगा। और यही हमारा देखो उस मेथड से हमने किया था तब भी इतना ही आया था। ये पहला वाला भाग हल हो गया। अब देखो दूसरे वाले भाग में हमको क्या निकालना था, A dash intersection B dash. अब A dash intersection B dash अगर हम निकालें इसकी प्रायिकता मतलब, तो देखो अब इसको या तो डिमोर्गन से आपने चेंज किया था पी ए यूनियन बी का डैश, या तो ऐसे करके चेंज कर लो, नहीं तो आप ऐसे भी देख सकते थे डायरेक्ट वेन डायग्राम से कैसे। ए डैश का मतलब है ए में नहीं होना चाहिए, तो ए में नहीं होना चाहिए मतलब ए के अलावा जितना भी होगा पूरा आ गया, उसमें ये सब आ गया। देखो ए डैश, ए डैश देखो मैं पीले रंग से दर्शा रहा हूं ए डैश केवल, तो देखो ये पूरा ए डैश आ गया ये।
ये देखो ए डैश आ गया आपके पास, जिसमें ये बी वाला भी आएगा। अब बी डैश दर्शा रहा हूं, तो देखो बी डैश को मैं क्या कह रहा हूं कि बी नहीं होना चाहिए, मतलब बी नहीं होना चाहिए तो बी के अलावा जो होगा, मतलब देखो मैं हरे रंग से दर्शा रहा हूं, जिसमें ए ए वाला पार्ट भी आएगा आपके पास। फिर बोला गया आपको इनका तो आपको इंटरसेक्शन चाहिए। इंटरसेक्शन क्या होगा, जो दोनों में कॉमन होगा। दोनों में कॉमन आप देखो केवल ये जो बाहर वाला पार्ट है यही तो आएगा आपके पास। और हमने आपको बताया था ये टोटल तो सब कुछ वन के बराबर होता है, सब कुछ मिलाकर। तो ये जो गोले हैं उनका योगफल ही तो पी ए यूनियन बी है, तो जीरो दशमलव आठ आठ है। तो आप ये वाला बाहर वाला निकालना है तो एक में से ये घटा दोगे आप, तो एक माइनस जीरो दशमलव आठ आठ करोगे तो ये जीरो दशमलव एक दो आपके पास आ जाएगा। चलिए अब तीसरे वाले पर आ जाते हैं। तीसरे वाले पर आपको बोला गया है P A intersection B dash. तो देखिए P A intersection B dash अब हम निकालेंगे, तो आपको केवल क्या ध्यान रखना है कि इसको पढ़ते क्या है, बस फिर आप तुरंत कर लेंगे। ए का मतलब है ए होना चाहिए इंटरसेक्शन तथा बी नहीं होना चाहिए। ए होना चाहिए लेकिन बी नहीं होना चाहिए, तो सोचिए कौन सा होगा, ए हो लेकिन बी ना हो। तो देखो ए में तो ये पूरा आता है लेकिन बी नहीं होना चाहिए, तो ए इंटरसेक्शन बी वाला घट जाएगा ना, क्योंकि उसमें तो बी भी हो रहा होगा। तो ये देखो मैं इसको बना रहा हूं नीले रंग से, देखो यही वाला तो आपके पास आएगा। तो आप सीधे यहां से देखो लिख पा रहे हो जीरो दशमलव एक नौ के बराबर ये आपके पास आ जाएगा। तो यहां से आपने देखो जीरो दशमलव एक नौ कर दिया और ये आपका उत्तर हो गया तीसरे वाले भाग का। अब चौथे वाले भाग पर चलते हैं। उसमें था आपके पास P B intersection A dash. तो P B intersection A dash सोचिए क्या होना चाहिए, पढ़े इसे तो इसका अर्थ है बी होना चाहिए तथा ए नहीं होना चाहिए। बी होना चाहिए लेकिन ए नहीं होना चाहिए, तो बी होना चाहिए में तो ये पूरा आएगा, देखो ये वाला गोला, लेकिन ए नहीं होना चाहिए इसलिए मैं बीच वाले को हटा दूंगा, क्योंकि इसमें तो ए और बी दोनों थे, तो ए तो ही रहा है तो वो तो हटाना ही पड़ेगा। तो देखो मैं लाल रंग से दिखा रहा हूं आपको, शेड कर रहा हूं समझाने के लिए। तो ये जो भाग है वो आपके पास हो जाएगा बी होना चाहिए लेकिन ए नहीं होना चाहिए, अर्थात इसी प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, और जो कि कितना है आप देख सकते हैं यहां से जीरो दशमलव तीन चार है। तो आप यहां पर लिख देंगे जीरो दशमलव तीन चार। तो इस तरीके से आप देख रहे हो हमने वेन डायग्राम से भी इस प्रश्न को आपको हल करना सिखा दिया है। अब देखिए हम आ जाते हैं प्रश्न संख्या आठ पर। तो देखिए प्रश्न संख्या आठ में बोला गया है कि एक संस्था के कर्मचारियों में से पांच कर्मचारियों का चयन प्रतिबंध समिति के लिए किया गया है। आपको उन पांच कर्मचारियों का ब्यौरा देखिए दिया हुआ है। पहले कर्मचारी का नाम है हरीश, मेल मतलब लिंग मतलब पुरुष है या स्त्री, तो एम मतलब मेल मतलब पुरुष है, इसकी आयु तीस वर्ष है। रोहन जो कि पुरुष है उसकी आयु तैंतीस वर्ष है। शीतल एक महिला है जिसकी आयु छियालीस वर्ष है। एलिस एक महिला है जिसकी आयु अट्ठाईस वर्ष है। और सलीम एक पुरुष जिसकी आयु इकतालीस वर्ष है। तो इन पांचों व्यक्तियों का चयन किया गया।
अब आगे प्रश्न में आपको बोला गया कि इस समूह से प्रवक्ता पद के लिए यदृच्छया एक व्यक्ति का चयन किया गया है। प्रवक्ता के पुरुष या 35 वर्ष से अधिक आयु का होने की क्या प्रायिकता है, ये आपको देखो देखना है। अब यहां पर आप ये समझो कि आपके पास एन एस कितना है, सोचिए एन एस मतलब एक व्यक्ति चुनना है, पांच व्यक्ति हैं लेकिन उनमें से एक व्यक्ति चुनना है। कितने तरीके हो सकते हैं? स्वाभाविक सी बात है पांच तरीके होंगे। या तो आप ऐसे बोल दो, या तो ये, या ये, या ये, या ये, या ये, मतलब पांच, या फिर आप पांच सी वन करके भी कर सकते थे तो वो भी पांच ही आएगा आपके पास। तो एन एस तो आपके पास आ गया, अर्थात उन पांच में से एक व्यक्ति को चुनने के तरीके। अब देखो, अगर आप फॉर्मूले को बिल्कुल ध्यान ना रखें और बिल्कुल समझ समझ के प्रश्न को करें तो आप तुरंत आसानी से कर देंगे इसको। अब एक घटना हमने मान ली जिसकी हमें प्रायिकता निकालनी है। घटना हमारे पास क्या हो गई कि वो व्यक्ति जो चुना गया है वो पुरुष हो या 35 वर्ष से अधिक आयु का होना चाहिए। तो आप ये देख लो, पुरुष हो या 35 वर्ष से अधिक आयु का, कितने व्यक्ति हैं ऐसे, मतलब कितने लोग हो सकते हैं। तो देखो ये व्यक्ति 35 से अधिक का तो नहीं है लेकिन पुरुष है, इसलिए काउंट हो सकता है। रोहन भी पुरुष है लेकिन 33 वर्ष की आयु का, 35 से अधिक नहीं है लेकिन चूंकि पुरुष है इसलिए हम इसे रख सकते हैं। पुरुष या 35 वर्ष से अधिक आयु का मतलब था या तो पुरुष हो जाए या 35 वर्ष से अधिक आयु का हो जाए या दोनों बातें हो जाएं, सब कुछ हमें लेना है। अब शीतल पर आते हैं तो देखो ये महिला है लेकिन चूंकि 35 वर्ष से अधिक है इसलिए हमने इसको भी ले सकते हैं, हम चुन सकते हैं। एलिस ये महिला है, नहीं चाहिए थी हमें महिला, ये 28 वर्ष की 35 से कम की भी है तो इसलिए इसे हमें चाहिए ही नहीं अब ये। सलीम देखो 35 से ऊपर का भी है और पुरुष भी है तो ये तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो हमारे पास देखो ऐसे टोटल चार हैं, तो एन ए आपके पास देखो यहां पर चार आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप पी ए निकालोगे अर्थात ए घटना के घटित होने की प्रायिकता, ये आ जाएगी एन ए बटे एन एस। एन ए देखिए हमारे पास कितना है, चार है, और एन एस है हमारे पास पांच, तो ये आंसर चार बटे पांच आपके पास आसानी से आ जाएगा। अब यहां पर देखो एक तरीका ये हो गया जिसमें मैंने आपको बताया कि आपको कुछ भी फॉर्मूला नहीं लगाना है। अब दूसरा वाला मैं आपको बता देता हूं कि दूसरा मेथड हमारे पास क्या है जिसमें हम फॉर्मूला लगा रहे हैं। अब फॉर्मूला क्या है उसको समझ लेते हैं। तो देखो मैंने ए घटना मान ली, अब मैंने ए चलो यहां पर मान लिया तो यहां पर मैं बी मान लेता हूं। बी घटना हो गई पुरुष होना चाहिए, और सी घटना मैंने मान ली 35 वर्ष से अधिक होना चाहिए। तो अब ये देखो हमें प्रायिकता निकालनी है बी यूनियन सी की, तो देखो ये आ जाएगा P B plus P C minus P B intersection C.
अब देखिए पी बी मतलब पुरुष होने के लिए, पुरुष कितने हैं यहाँ पर आप देखो तीन पुरुष हैं आपके पास, एम एम एम, तीन पुरुष हो गए। तो आपको बी यूनियन सी निकालना है क्योंकि उसी का मतलब तो हुआ पुरुष या 35 वर्ष से अधिक, तो ये आ गया तीन बटे छह प्लस पी सी मतलब 35 वर्ष से अधिक, तो 35 वर्ष से अधिक देखिए आपके पास दो लोग हैं, एक तो ये है और एक ये है, तो ये प्रायिकता अगर आप देखोगे 35 वर्ष से अधिक की तो आ जाएगी दो बटे छह minus P B intersection C, अर्थात पुरुष भी हो और 35 वर्ष से अधिक भी हो जाए, तो पुरुष हो और 35 वर्ष से अधिक हो जाए तो केवल एक व्यक्ति है जो कि सलीम है, तो यहां से आपके पास ये हो जाएगा एक बटे छह के बराबर। तो अगर आप देखो इसको थोड़ा सरल करोगे तो ये आ जाएगा, देखो छह तो लासपा आ ही रहा है, तीन प्लस दो पांच माइनस एक अर्थात चार, तो पी बी यूनियन सी आप देख सकते हो ये आपके पास चार बटे छह आ जाएगा, अर्थात सॉरी यहां पर आपके पास पांच लोग थे तो ये छह हमने गलती से लिख दिया है, तो यहां पर हर जगह डिवाइड में पांच ही रहेगा, तो इस तरीके से ये आपके पास चार बटे पांच आ जाएगा। और ये देख सकते हो आप, यही हमने मेथड वन से किया था तब भी हमारे पास उत्तर सेम ही आ रहा था। तो आप किसी भी मेथड से करें, ये पूरा आपके ऊपर निर्भर करता है। ये तो मैंने केवल आपको और मेथड सिखाने के पर्पज से दूसरे मेथड से किया है, आप कोई से भी मेथड से उत्तर पुस्तिका में कर सकते हैं। तो देखिए अब हम प्रश्न संख्या नौ पर आ जाते हैं। इसमें बोला गया कि यदि 0, 1, 3, 5 और 7 इन अंकों द्वारा 5000 से बड़ी चार अंकों की संख्या का यादृच्छिक निर्माण किया जाए तो पांच से भाज्य संख्या के निर्माण की क्या प्रायिकता है। जब पहले वाले भाग में आपको बोला गया है कि अंकों की पुनरावृत्ति नहीं की जानी चाहिए। अंकों की पुनरावृत्ति का मतलब है अंकों को दोहराना नहीं है, एक बार आ गया तो फिर अब किसी भी अंक पर वो ना आए वो वाला अंक। तो अब देखिए सबसे पहले वाले भाग को हम हल करेंगे सबसे पहले तो। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है। अब आप ये देखो कि हमारे पास चार अंकों की संख्या बनानी है और वो भी 5000 से बड़ी होनी चाहिए, तो इसलिए मैंने यहां पर देखो चार खाने बना दूंगा मैं यहां पर। अब आपके पास कौन कौन से अंक हैं उनको समझ लेते हैं। आपके पास जीरो है, एक है, तीन है, पांच है तथा सात है। अब स्वाभाविक सी बात है जब अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है इसका मतलब कभी पांच आ गया तो अब आगे किसी भी स्थान पर पांच नहीं आना चाहिए, ऐसे ही वाले नंबर आपको बनाने हैं। तो आप देखो 5000 से बड़ा मतलब यहां पर या तो पांच आए या सात आ जाए, कोई भी एक नंबर डिजिट आ जाए यहां पर तो हमारे लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि 5000 से बड़ी संख्या बनेगी ही बनेगी, निश्चित है। क्योंकि मान लीजिए अगर यहां पर पांच आ गया, पुनरावृत्ति करनी नहीं है, मान लीजिएगा यहाँ जीरो आ गया तो अब जीरो और कहीं नहीं आ सकता, तो यहां पर या तो एक तीन सात में से कुछ आएगा, मान लीजिएगा ये आ गया तो 5000 से बड़ी आ गई। तो इस तरीके से ये तो मैंने आपको लिख के दिखाया है कि एक 5017 एक संख्या बनेगी। तो आपने देखा इसको हम दो तरीके से भर सकते हैं।
जब एक स्थान से पर यहाँ भर जाएगा ये वाला, तो अब आपके पास देखो मान लो पांच आ गया, तो अब आपके पास देखो केवल चार अंक रह गए, एक, जीरो, एक, तीन और सात, क्योंकि पांच तो यहाँ आ चुका है। तो अब इस स्थान को आप चार तरीके से भर सकते हो, फिर इस तरीके से इसको तीन तरीके से भर सकते हो और इसको दो तरीके से, क्योंकि जब एक एक स्थान यहाँ भर चुका होगा तो फिर एक अंक कम और बच गया होगा, तो उस तरीके से ये आपने लिख दिया यहाँ पर। तो कुल संख्याएं अर्थात एन एस, ये देखो आपके पास हो गया दो गुणा चार गुणा तीन गुणा दो, अर्थात देखो दो गुणा चार आठ हो गया, आठ इंटू छह अड़तालीस आपके पास हो जाएगा। इसका अर्थ ये हुआ कि जब अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है तो आपके पास पांच हजार से बड़ी केवल और केवल अड़तालीस संख्याएं ही बन सकती हैं। अब आपको प्रायिकता निकालनी है इस बात की कि वो संख्याएं पांच से विभाजित हो। तो अब देखो मैं इस घटना को एक ए वाली घटना मान लेता हूं कि पांच से विभाजित संख्या होनी चाहिए, पांच से विभाजित संख्या होनी चाहिए। तो अब मैं एन ए निकालूंगा, मतलब मैं निकालूंगा कि पांच से विभाजित संख्याएं कैसे कैसे बन सकती है, मतलब कितने तरीके हो सकते हैं पांच से विभाजित संख्या बन जाए। तो अब देखो वो कैसे हम निकाल सकते हैं। अगर आपको और बनाने हैं ये ऐसे तो आप ऐसे बना सकते हो, वो तो आपके ऊपर निर्भर करता है, आपको समझ में आना चाहिए। तो मान लीजिएगा मैंने और बना दिया आपको समझाने के लिए। अब देखो पांच से विभाजित है तो स्वाभाविक सी बात है कि यहां पर इकाई का अंक जो है वो जीरो या पांच होगा, तभी हम बोल सकते हैं पांच से विभाजित हो। और यहां पर अगर हमने पहला केस लिया कि यहां पर हमने पांच को फिक्स कर दिया, तो स्वाभाविक सी बात है पांच से विभाजित तभी आएगा जब यहां जीरो आएगा, क्योंकि पांच तो आ नहीं सकता, क्योंकि पुनरावृत्ति नहीं करनी है, मतलब पांच यहां आ गया तो यहां नहीं आ सकता। तो अब यहां पर जीरो फिक्स हो गया, आना ही चाहिए। तो यहां पर अब आप देखो जीरो, एक और तीन, सॉरी एक, तीन और सात, ये तीन अंक बचे हैं केवल, पुनरावृत्ति करनी नहीं है। तो मतलब एक, तीन, सात से ये दो अंकों को कितने तरीके से भर सकते हैं? देखिए इसको तीन तरीके से भर सकते हैं और इसको हम दो तरीके से भर सकते हैं, क्योंकि अगर तीन तरीके से हमने इसको भर सकते थे, मान लीजिएगा एक आ गया यहाँ पर, तो अब यहाँ पर तीन या सात में से कौन आना चाहिए, इसलिए दो तरीके से हमने बताया आपको भर सकते हैं। तो अगर पांच यहां पर आपके पास स्टार्टिंग में आ गया, मतलब मैं बोल सकता हूं पांच यदि एक हजार वे स्थान पर आया, या मैं पहले एन ए तो बाद में लिखूंगा, पहले मैं ए लिख रहा हूं कि आखिर किस तरीके से आप लिख सकते हो पांच से विभाजित संख्या, क्योंकि पहले आपको ये समझ में आएगा लैंग्वेज में, तभी तो आप बना पाओगे। तो ये बन सकता है। फिर और कैसे बन सकता है, तो देखो मैं एक बार यहां पर और बना देता हूं, जब मैं सात लूंगा वहां पर, तो देखो यहां पर हमने चार बॉक्स बना दिए। अब यहां पर मैंने सात भर दिया, फिक्स कर दिया, क्योंकि मुझे पता है पांच या सात ही आ सकता था, तो मैंने एक केस ये ले लिया, एक केस ये ले लिया। अब यहां पर आपको पता है कि या तो यहां जीरो आएगा या पांच आएगा, तभी पांच से विभाजित होगी। तो इस अंक को आप दो तरीके से भर सकते हैं। जब जीरो मान लीजिए आ गया तो अब केवल तीन अंक आपके पास बचे हैं, तो इसको तीन तरीके से, इसको फिर दो तरीके से। तो इस तरीके से आप कब कर सकते हो, जब सात यदि एक हजारवें स्थान पर है।
तो अब मैं यहाँ पर देखो, पहले मैंने लैंग्वेज में लिख दिया, मतलब भाषा के रूप में, तो अब यहाँ पर हम गणितीय रूप में लिखते हैं कि आखिर कितने नंबर ऐसे होंगे। तो जब पांच एक हजारवें स्थान पर था तो तीन गुणा दो तरीके से हम बना पा रहे थे संख्याएं, तो एन ए अब हम लिख रहे हैं। या के लिए हमने देखो प्लस लगाया, सात यदि एक हजारवें स्थान पर है मतलब यहां पर था, आप देख सकते हो, तो हमारे पास टोटल तरीके से तीन गुणा दो गुणा दो, तो ये हमने यहां से लिख दिया। तो अब देखो एन ए हमारे पास क्या आ जाएगा, तीन गुणा दो छह प्लस ये आ गया तीन गुणा दो छह गुणा दो बारह, अर्थात अठारह आ गया। तो इस तरीके से आपको संख्याएं आ गई आपके पास कि पांच हजार से बड़ी चार अंकों की संख्याएं और पांच से विभाजित भी हों, ऐसी केवल अठारह संख्याएं आपके पास आ सकती हैं। तो अब आपको तो प्रायिकता ज्ञात करनी थी, तो पी ए आपके पास हो जाएगा एन ए बटे एन एस के बराबर। एन ए देखो हमारे पास है अठारह, एन एस हमने देखा था अड़तालीस के बराबर है। अगर आप इसको चाहते हैं थोड़ा सरल करना तो मैं देखो इसे छह से कैंसिल कर सकता हूं, तो छह तीन अठारह और ये छह अट्ठे अड़तालीस। तो इस तरीके से ये देखो आपके पास तीन बटे आठ के बराबर आ जाएगा। तो ये आपका देखो प्रश्न हल हो चुका है। बस आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ऐसा प्रश्न करने के लिए आपका क्रमचय और संचय ये वाला अध्याय जरूर पूर्ण तरीके से कैलकुलेटेड होना चाहिए। चलिए अब हम दूसरे वाले भाग पर आते हैं। देखिए दूसरे वाले भाग में आपको बोला गया है कि अंकों की पुनरावृत्ति की जा सकती है, मतलब अभी संभावना, अभी आप कर सकते हैं अंकों की पुनरावृत्ति। तो चलिए अब हम इसको हल करेंगे। तो सबसे पहले तो आप देखो पांच अंकों की संख्या आपको बनानी है, तो मैंने देखो ये ऐसे बॉक्स बनाया, पांच अंक सॉरी चार अंकों की बनानी थी तो हमने ये चार बॉक्स ऐसे बना दिए। ध्यान रखना है हमें पांच हजार से बड़ी संख्या चाहिए और ये हम डिजिट यूज कर सकते हैं जीरो एक तीन सात पांच, ये वाले डिजिट हम यूज कर सकते हैं। अब आप ये देखो कि हमें ये तो पता है कि यहां फिक्स है कि पांच ही या सात में से ही कुछ ना कुछ आना चाहिए। अब इसका मतलब ये हुआ कि हम यहां पर दो तरीके से इसको भर सकते हैं इस वाले अंक को। अब पुनरावृत्ति संभव है तो चाहे यहां पर कुछ भी आ जाए, चाहे यहां पर देखो पुनरावृत्ति संभव है, इसको पहले समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। पुनरावृत्ति संभव का मतलब है कि पांच यदि यहां पे आ गया तो जरूरी नहीं है अब कहीं और भी आ सकता है पांच, मतलब यह को ये भी बन सकता है, हो सकता है पांच दो सात सात बन सकता है, क्योंकि देखो सात पुनरावृत्ति हो गई तो कोई दिक्कत नहीं है। अब अब हम रिपीट कर सकते हैं। तो ये तो मैंने केवल समझाने के लिए आपको बनाया है। अब हमें तो केवल टोटल संख्या बनानी है, अर्थात एन एस बनाना है इस वाले केस के लिए। तो एन एस के लिए मैंने आपको बताया कि आप इसको दो तरीके से भर सकते हो इस अंक को। अब आप इसको पांचों के पांचों तरीके से ऐसे भी भर सकते हो, देखो क्योंकि कुछ भी भर दो पुनरावृत्ति तो संभव है। इसको भी पांच तरीके से भर सकते हो, इसको भी पांच तरीके से भर सकते हो। तो ये आपके पास आ जाएगा देखो दो गुणा पांच गुणा पांच गुणा पांच। अब यहां पर एक बात आपको क्या गौर करनी है उसको समझ लेते हैं। देखिए जब आपने मान लीजिएगा यहां पर पांच बनाया।
हो सकता है 21 आया होगा जब आपने पांच लिया होगा। इन इस अंक को आपने देखा, इनमें से किसी भी तरीके से भर सकते हैं, तभी तो आपने पांच लिखा। मान लीजिएगा मैंने जीरो कर दिया, इसी तरीके से मैंने मान लो यहां पर भी जीरो कर दिया और यहां पर भी जीरो कर दिया, तो ये तो मेरे पास जो अंक बनी, जो संख्या बनी वो पांच हजार बनी। लेकिन आप तो सीधे सीधे देख रहे हैं, प्रश्न में बोला गया है पांच हजार से बड़ी ही होनी चाहिए, इसका मतलब आपको वो तो लेनी नहीं है। तो आप इस पांच हजार जो एक बार बनेगा ना इसमें, उसको आप घटा दोगे। कुछ छात्र को यह दिक्कत हो सकती है, वो बोलेंगे कि सर ऐसा भी तो हो सकता है सात बन जाए और यहाँ जीरो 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 आ जाए, सात हजार बन जाए, तो सात हजार तो पांच हजार से बड़ी है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है हमें। लेकिन जो ये पांच हजार बन रही थी इसको हमें हटाना ही पड़ेगा, क्योंकि हमें पांच हजार चाहिए ही नहीं। तो अब देखो हमारे पास ये टोटल कितने हो गए, दो गुणा पांच दस, पांच गुणा पांच पच्चीस, तो पच्चीस गुणा दस दो सौ पचास माइनस एक अर्थात दो सौ उनचास, ये आपके पास यहां से आ जाएगा। तो ये आपके पास एन एस आ गया, मतलब कुल चार अंकों की संख्या है जो पांच हजार से बड़ी हो जब पुनरावृत्ति संभव हो, तो ऐसी दो सौ उनचास संख्याएं आपके पास बन सकती हैं। चलिए ये तो हो गया। अब आपको ये देखना है कि पांच से विभाजित कितनी संख्याएं हो सकती हैं। तो चलिए अब मैं यहां पर देखो बी वाली घटना मान लेता हूं, पांच से विभाजित संख्याएं, तो मेरे को बेसिकली फिर एन बी निकालना पड़ेगा कि आखिर कितनी संख्याएं बनेंगी। तो पहले तो मैं पांच से विभाजित संख्याएं कैसे कैसे बन सकती हैं उनको पहले आपको समझा देते हैं लैंग्वेज के रूप में। देखो आपको यह ध्यान रखना है कि चाहिए आपको पांच हजार से बड़ी ही, मतलब स्वाभाविक सी बात है यहां पर तो पांच या सात में से ही कुछ ना कुछ आना चाहिए। अब पांच या सात में से कुछ ना कुछ आना चाहिए और पुनरावृत्ति संभव है, तो स्वाभाविक सी बात है अब आपको अलग केस बनाने की जरूरत नहीं, इसी में हम बनाएंगे। इसका मतलब आप इसको दो तरीके से भर सकते हो। आपको पता है यहां जीरो या पांच में से कुछ आना चाहिए तभी पांच से विभाजित होगी, क्योंकि इकाई का अंक यदि जीरो होता है या पांच होता है तभी हम बोलते हैं संख्या पांच से विभाजित है। तो ये भी दो तरीके से आ सकती है। अब ये देखो आपके पास इसको पांच तरीके से भर सकते हो आप और इसको भी पांच तरीके से, क्योंकि इनमें तो कोई रिस्ट्रिक्शन है ही नहीं। यहां पर तो जीरो एक तीन पांच सात में से कुछ भी आ सकता है और यहां पर भी जीरो एक तीन पांच सात में कुछ भी आ सकता है, क्योंकि पुनरावृत्ति संभव थी इसलिए। तो अब देखो एन बी यदि हम निकालेंगे तो वो हमारे पास आ गया दो गुणा पांच गुणा पांच गुणा दो। लेकिन यहां पर भी अगर आप देखो तो एक संख्या तो वो हुई होगी पांच हजार वाली। देखो पांच यदि यहां पे आ गया हो, यहां जीरो जीरो, यहां पर जीरो आ गया हो तो पांच हजार आ गई। पांच से विभाजित तो है, लेकिन क्या ये पांच हजार से बड़ी है? तो नहीं है, तो हमने इसको घटाया इस वाली को, क्योंकि हमें ये नहीं चाहिए थी। तो एन बी में से भी हमें एक घटाना ही पड़ेगा। तो अब देखिए हमारे पास एन बी क्या आ जाएगा, दो गुणा पांच दस, पांच गुणा दो दस, दस गुणा दस सौ आ गया, माइनस एक अर्थात निन्यानवे आपके पास आ जाएगा। तो एन बी आ गया निन्यानवे। आपको तो बी वाली घटना की प्रायिकता निकालनी थी, अर्थात पी बी निकालनी थी, तो ये हो जाएगी एन बी बटे एन एस। एन बी देखिए निन्यानवे है और एन एस आपके पास दो सौ उनचास आया था। अगर आप इसको थोड़ा सा सरल करो, अर्थात देखो मैं तीन से कैंसिल करता हूं तो ये आ गया तैतीस और ये आ जाएगा आपके पास तिरासी। तो इस तरीके से ये देखिए आपके पास तिरासी, सॉरी, तैतीस बटे तिरासी आपका उत्तर आ जाएगा। तो अब देखिए हम विविध प्रश्नावली का सबसे अंतिम प्रश्न अर्थात प्रश्न संख्या 10 हल करेंगे। यहां पर इस प्रश्न में बोला गया है कि किसी अटैची के ताले में चार चक्र लगे हुए हैं जिनमें प्रत्येक पर जीरो से नौ तक दस अंक अंकित हैं। जीरो से नौ तक स्वाभाविक सी बात है दस अंक ही होते हैं, तो वो उसने बताया है। फिर आगे आपको बोला गया कि ताला चार अंकों के एक विशेष क्रम द्वारा खुलता है, और देखिए कोष्टक में आपको दिया हुआ है कि अंकों की पुनरावृत्ति नहीं होनी है, मतलब रिपीट नहीं करनी है, मतलब एक बार जैसे दो आ गया तो दो अब कहीं और नहीं आना चाहिए था। इसका मतलब हमने आपको पहले भी समझा दिया था और यहां पर भी बता दिया। आपसे आगे बोला गया तो इस बात की आप प्रायिकता बताओ कि कोई व्यक्ति अटैची खोलने के लिए सही क्रम का पता लगा ले। ये मतलब प्रायिकता हमें बतानी है कि सही क्रम आ जाए। अब आपको ये पता है चार चक्र लगे हुए हैं, तो चार चक्र लगे हुए हैं मतलब कुछ इस तरीके से चार अंक एक तरीके से आपको बनाने हैं। तो यहां पर चार अंक बनाने हैं, तो देखिए मैंने यहां पर ये चार बॉक्स यहां बना दिए। हर बॉक्स पर जीरो से नौ तक कुछ भी आ सकता है, लेकिन ध्यान रखना है पुनरावृत्ति अलाउड नहीं है। मतलब अगर दो कहीं आ गया तो बाद में कहीं दो नहीं आना चाहिए, कहीं पांच आ गया तो कहीं और पांच आना ही नहीं चाहिए। अब यहां पर यह कंडीशन नहीं है कि जी अंक नहीं, कोई हमें संख्या नहीं बनानी है कि जीरो स्टार्टिंग में नहीं आ सकता। यहां पर हमें तो एक पासवर्ड लिखना है एक तरीके से, ताले का क्रम। तो अब हम जीरो कहीं भी रख सकते हैं वो तो। तो अब आप ये सोचो कि इसको हम दस तरीके से भर सकते हैं, जीरो से लेकर नौ तक कुछ भी आ जाए। फिर इसको हम नौ तरीके से ही भर सकते हैं, क्योंकि अगर कुछ भी मान लीजिएगा यहां पर चार आ गया तो अब यहां पर चार नहीं आ सकता था, जीरो एक दो तीन पांच छह सात आठ नौ में से कुछ आ सकता था, मतलब नौ तरीके हैं। तो इसलिए मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि जैसे चार आ गया, वैसे तो जरूरी नहीं है, ऐसे तो बहुत सारे केसेस बनेंगे। यहां पर आठ तरीके से और यहां पर सात तरीके से। तो एन एस मतलब हम पहले वो निकालने हैं कि आखिर कुल कितने क्रम आप बना सकते हो, चाहे सही हो चाहे गलत, लेकिन कुल कितने क्रम बना सकते हो। तो वो कितना आ जाएगा, दस गुणा नौ गुणा आठ गुणा सात। अगर आप इसको थोड़ा सरल करो अर्थात इनका गुणा करोगे तो देखो ये आ जाएगा नब्बे गुणा ये आ जाएगा छप्पन। तो यहां से देखो जीरो, ये इसका जीरो मैंने लिख दिया, नौ का गुणा करना है बेसिकली, तो ये आ जाएगा चार और ये आ जाएगा उनचास। तो इस तरीके से सॉरी ये आपके पास पचास आ जाएगा। तो पांच हजार चालीस आपके पास ऐसे अंक आप क्रम बना सकते हो। इनमें कुछ सही होंगे कुछ गलत होंगे। अब वो लेकिन आपको तो एनएस बताना था, अर्थात कुल क्रम आपने बता दिए पांच हजार चालीस। हो सकता है कुछ छात्र इसको एक बार में ऐसे सोच लें, वो देखो आपको ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसे इसको सोच पा रहे हैं। अगर हम डायरेक्ट एक बार में बोलते हैं तो देखो एनएस को टेन सी फोर भी लिख सकता हूं, क्योंकि दस में से चार अंक चुनने हैं केवल, तो टेन सी फोर भी आपके पास पांच हजार चालीस ही आएगा।
Sorry ten C four into four factorial, क्योंकि आप उसको अरेंज भी करेंगे तो पांच हजार चालीस ही आपके पास आएगा। अब वो तो आप कैसे भी निकालो, वो तो मैंने आपको बता दिया। अब यहां पर आप ये देखो कि हमने एक घटना मान ली ए कि सही क्रम हो। अब सोचिए ताले का पासवर्ड ही है एक तरीके से वो, मतलब लॉक खोलने के लिए क्रम, तो वो तो एक ही क्रम हो सकता है सही क्रम, तो एन ए मतलब एक ही होना चाहिए, क्योंकि एक ही तरीका हो सकता है कि आप सही क्रम से उस ताले को खोल दें। तो अब आपको तो इसी बात की प्रायिकता ज्ञात करनी है कि जो सही ताला खुल जाए उसकी प्रायिकता क्या होगी, तो वो आपके पास हो जाएगी एन ए बटे एन एस। एन ए देख सकते हैं आपके पास एक है बटे ये हो गया पांच हजार चालीस, और यही आपका इस प्रश्न संख्या दस का उत्तर भी हो जाएगा।